हेलो, मैं राजू भंडारी आप सबका स्वागत करता हूँ अपने चैनल electrical adda में। आज जो मैं आप सबके सामने एक नया टॉपिक लेके आया हूँ, RMS value. ठीक है, कि ये RMS value क्या होती है और RMS value जो होती है वो किसके अंदर मिलती है आपको, एसी, जो एसी आपकी करंट होती है, वोल्टेज होती है, उसकी आप RMS value निकालते हैं। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत जगह इंटरव्यू में भी पूछा जाता है, बहुत से जैसे आप जब आप इंजीनियरिंग करोगे, ठीक है, तो वहाँ पे पूछा जाता है, ट्वेल्थ में ये आपका है RMS value, तो बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है ये। ठीक है, तो इसको समझते हैं, कन्फ्यूजन होता है इसमें बहुत ज़्यादा, तो इसको देखो क्लियर करते हैं क्या होता है इसमें। तो हमेशा ये याद रखना कि जो RMS value निकालते हैं ना, चाहे करंट की निकालें चाहे वोल्टेज की निकालें, वो कौन सी होती है, एसी होती है। ठीक है, डीसी के अंदर RMS value नहीं कैलकुलेट करते हम। ठीक, अब RMS value निकालने की जरूरत क्यों पड़ती है, क्योंकि हमें पता है कि एसी जो करंट होती है ना हमारी, वो मतलब एसी करंट बोलो या वोल्टेज, तो वो इस तरीके से फ्लो होती है। ठीक है, अब वो जब इस तरीके से चलती है तो वो क्या होती है, चेंज होते रहती है आपकी, क्या होती रहती है, चेंज होते रहती है। जैसे अगर हम बात करें तो यहाँ से वो जब चलना स्टार्ट करेगी तो पहले वो इंक्रीज होगी, है ना, फिर वो मैक्सिमम तक जाएगी, फिर उसके बाद वो डिक्रीज होना स्टार्ट करती है। ठीक है, फिर वो ज़ीरो जाती है, तो फिर ये फिर बढ़ना स्टार्ट करती है, फिर यहाँ पे जाके मैक्सिमम हो जाती है, फिर यहाँ जाके मिनिमम हो जाती है। तो इस तरीके से चेंज होते रहती है। अब जब ये चेंज होते रहेगी तो हमें इसकी एक्चुअल वैल्यू नहीं पता लगेगी, ठीक है, कि इसकी अभी ये जो एसी है वो है कितनी। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, इसकी निकालते हैं RMS value. ठीक है, और उस RMS value को ही हम कंसिडर करते हैं क्या, एक्चुअल वैल्यू इसकी। अब वो RMS value कैसे निकालेंगे, जो भी हमारे मीटर होते हैं ना, जैसे वोल्ट मीटर होता है, ठीक है, जो आपका एसी का वोल्ट मीटर हो गया, चाहे वो एमीटर हो गया, ठीक है, जो एसी करंट को, एसी करंट को या एसी वोल्टेज को मेजर करते हैं, ठीक, वो हमेशा RMS value को मेजर करते हैं। कौन सी, RMS value को मेजर करते हैं। ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। तो या जैसे आपके घरों में बोलते हैं ना हम 220 वोल्टेज आ रही है, तो 220 वोल्टेज आने का मतलब ये RMS value है। ठीक है, या जहाँ पे हम बोलते हैं 410 आ रही है या 440 आ रही है थ्री फेज में, वो भी आपकी RMS value है। तो ये कौन मेजर करते हैं, ये वोल्ट मीटर एमीटर तो मेजर करते हैं, तो वो कौन सी वैल्यू को मेजर करते हैं, RMS value को। ठीक है, अब ये समझते हैं इसको RMS value होती क्या है। तो RMS value को निकालने के लिए हम क्या करते हैं, इसको कंपेयर करते हैं स्टडी करंट, स्टडी करंट मतलब डीसी करंट के साथ मेजर करते हैं, मतलब इसको कंपेयर करते हैं। ठीक है, तो क्या होता है इसके अंदर, इसको समझते हैं। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे एक कंडक्टर लेते हैं या रेजिस्टेंस जैसे हमने ले लिया, ठीक है, और इसको यहाँ पे पहले देते हैं डीसी करंट। कौन सी करंट देते हैं, डीसी करंट देते हैं। ठीक है, तो यहाँ से जैसे हम इसको डीसी करंट देते हैं तो डीसी करंट देने पे हम क्या है, यहाँ पे हीट जनरेट कराते हैं। क्या जनरेट कराते हैं, हीट। ठीक, और हीट का फॉर्मूला आपको पता है कि I square R into T होता है। तो सपोज यहाँ से डीसी करंट देने पे हमने 100 जूल हीट जनरेट कराई, इससे कितनी 100 जूल हीट कराई, जनरेट कराई।
ठीक, नहीं सपोज एक मिनट है, पहले हम इसको एसी करंट देते हैं, एक मिनट सॉरी, ठीक है, इसको पहले हम यहाँ से एसी करंट देते हैं, ठीक है, एसी करंट देते हैं, और एसी करंट देने पे हम क्या करते हैं, इससे यहाँ से हम एसी करंट देते हैं, और एसी करंट देने पे हम यहाँ पे क्या करते हैं, हंड्रेड जूल हीट जनरेट कराते हैं इससे, कितनी, हंड्रेड जूल, ठीक है, इतनी हीट हमने जनरेट कराई। अब इसी रेजिस्टेंस को हम क्या करेंगे, अब डीसी करंट देंगे यहाँ से, ठीक है, बैटरी से डीसी करंट देंगे इससे, और डीसी करंट देने पे भी हम इसमें भी हंड्रेड जूल हीट कराएंगे, जनरेट कराएंगे, ठीक है। अब ये दोनों रेजिस्टेंस आपके जो है ना सेम होने चाहिए, ठीक। अब जब हमने इसमें दोनों में क्या कर दी, हंड्रेड जूल हीट यहाँ पे जनरेट करा दी, यहाँ पे हमने जो कौन सी करंट दी थी आपकी एसी करंट दी थी, और यहाँ पे भी हंड्रेड जूल हीट जनरेट कराई, यहाँ पे कौन सी करंट थी हमने डीसी करंट दी। अब आपको पता है जो स्टेडी करंट होती है आपकी डीसी करंट, उसको तो हम मेजर कर सकते हैं, तो यहाँ पे जो उस समय करंट रही होगी जिसने हंड्रेड जूल हीट जनरेट कराई, ठीक है, ये जो करंट होगी डीसी वाली, ये डीसी करंट जो होगी उसी को हम इक्विवेलेंट ले लेते हैं किसके, एसी करंट के। यानी हम क्या बोल सकते हैं कि जि-, जितनी करंट डीसी में यूज हुई होगी हंड्रेड जूल हीट को इंड्यूस कराने के लिए, उतनी हमारी एसी में भी उतनी ही करंट यूज हुई होगी, ठीक है। तो यही करंट को हम क्या इक्विवेलेंट ले लेते हैं किसके लिए, एसी के। तो ये जो करंट हम लेते हैं यही हमारी RMS करंट होती है। कौन सी होती है, RMS, sorry RMS current होती है, ठीक है, root mean square RMS current होती है आपकी, ठीक है, रूट मीन स्क्वायर करंट होती है आपकी, ठीक। तो आया समझ में क्या समझाया मैंने कि हमने पहले क्या करा, एक रेजिस्टेंस लिया, उसको हमने करंट दी, कौन सी, एसी करंट दी, ठीक है। तो एसी करंट देने पे हमने हंड्रेड जूल हीट जनरेट कराई इसमें। अब जब हमने इसमें हंड्रेड जूल हीट जनरेट कराई तो फिर हमने उसी रेजिस्टेंस को क्या डीसी करंट दी। अब डीसी करंट देने पे भी हमने इसमें हंड्रेड जूल हीट जनरेट कराई। तो जैसे ही हंड्रेड जूल हीट हमने इसमें जनरेट कराई तो हमने देख लिया यहाँ पे डीसी करंट को हमने मेजर कर लिया कि ये डीसी करंट है कितनी यहाँ पे। तो जी जितनी भी ये डीसी करंट होगी वही हमारी इक्विवेलेंट हो जाएगी किसके, एसी करंट के, ठीक है। और ये जो एसी करंट होती है मान लें यहाँ पे, यही हमारी RMS करंट हो जाती है, ठीक है। कौन सी हो जाती है, RMS करंट हो जाती है, ठीक है। तो ये आपका इसके अंदर मैंने आपको समझा दिया कि RMS करंट क्या होती है। तो I hope आपको ये समझ में आया होगा, ठीक है। तो बाकी इसकी डेफिनेशन भी, भी ये लिखा हुआ है, ठीक है। तो आप डेफिनेशन को तो इसमें आप देख सकते हो। तो I hope आपको ये समझ में आया होगा। कोई भी क्वेरी हो इसमें तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। Thank you.